दोस्तों, हमारे चैनल पर आपको केंद्रीय विद्यालय एडमिशन से जुड़ी सभी महत्वपूर्ण जानकारियाँ पिछले वर्ष से ही वीडियोस के माध्यम से टाइम टू टाइम दी जा रही हैं। दोस्तों, इस बार भी हमारा यही प्रयास है कि आपके लिए केंद्रीय विद्यालय एडमिशन से संबंधित सभी महत्वपूर्ण जानकारियाँ टाइम टू टाइम लेके आएँ। जैसे कि आप लोग को पता है कि केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन का जो प्रोसेस है 2022-23 सत्र के लिए, यानी कि आने वाले सत्र के लिए बहुत ही जल्द स्टार्ट होने वाला है। दोस्तों, ऐसे में बहुत सारे पेरेंट्स को बहुत ही ज़्यादा कन्फ्यूज़न है, माता पिता इस बात को लेकर परेशान हैं कि आखिर ये फॉर्म जो है वो class 1 में एडमिशन के लिए या फिर क्लास 2 से लेकर उससे ऊपर की क्लासेस में जो एडमिशन होते हैं, इसके फॉर्म कब तक आएंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको ऑफिशियल सोर्सेज के माध्यम से ये बताऊंगा कि कब तक फॉर्म आ सकते हैं। दोस्तों, चलिए इसके लिए मैं आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर लेके चलता हूँ केंद्रीय विद्यालय के। और दोस्तों, हमने अपने आसपास के केंद्रीय विद्यालयों में भी ये पता लगाने की कोशिश की कि आखिर फॉर्म कब तक आएंगे, तो उससे भी हमने एक अनुमान लगाया और आपको बताएंगे कि जो फॉर्म है वो कब तक आ सकते हैं। तो चलिए वीडियो में आगे तक बने रहिएगा और देखते हैं कि कब तक जो फॉर्म है वो आ सकते हैं। दोस्तों, हम पहुंच चुके हैं केंद्रीय विद्यालय संगठन की जो एडमिशन वाली ऑफिशियल वेबसाइट है उसके होम पेज पे। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये केंद्रीय विद्यालय संगठन की ऑफिशियल एडमिशन वाली वेबसाइट है। यहाँ से class 1 में एडमिशन के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरा जाता है। यहीं पर आपके बच्चे का लॉटरी रिजल्ट शो होता है। ये ऑनलाइन एप्लीकेशन class 1 में एडमिशन के लिए यहीं से भरे जाते हैं और इसी वेबसाइट पर पूरा एडमिशन का प्रोसेस होता है। तो दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है this portal is exclusively for applying for admission to standard 1 in Kendriya Vidyalaya all over India for the academic year 2022-23। 2022-23 सत्र के लिए ये पोर्टल जो है वो बनाया गया है। दोस्तों, यहाँ पर एक डेट शो हो रही है, शैक्षणिक सत्र 2022-23 के लिए कक्षा 1 में प्रवेश के लिए पंजीकरण एवं ऑनलाइन आवेदन 28 फरवरी 2022 10 बजे इंडियन स्टैंडर्ड टाइम से शुरू होगा। Registration and submission of online application for admission to standard 1 for the academic year 2022-23 will start on 28 Feb 2022 10 IST। तो दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये केंद्रीय विद्यालय संगठन की ऑफिशियल वेबसाइट है एडमिशन वाली। यहाँ पर एक इन्फॉर्मेशन शो हो रही है कि 2022-23 सत्र में एडमिशन के लिए 28 फरवरी 2022 10 बजे सुबह से जो रजिस्ट्रेशन है और ऑनलाइन आवेदन है वो स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, लेकिन अब यहाँ पर हम मान सकते हैं, यहाँ पर हम मान सकते हैं कि 28 फरवरी से जो है वो रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएगा दोस्तों। लेकिन ऐसा भी होता है कि जब भी रजिस्ट्रेशन या फिर ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म निकलने होते हैं तो केंद्रीय विद्यालय की जो ऑफिशियल वेबसाइट है केंद्रीय विद्यालय संगठन की, मैं आपको दिखाता हूँ केवी संगठन, केवी संगठन की जो ऑफिशियल वेबसाइट है यहाँ पर आप देख सकते हैं।
ये केंद्रीय विद्यालय संगठन की official website है। यहाँ पर दोस्तों एक इंपॉर्टेंट नोटिस आती है जिसमें सारा कुछ बताया गया रहता है कि इस तारीख से जो है वो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म वगैरह स्टार्ट होंगे, और उसके साथ ही साथ एक शेड्यूल भी आता है, उसमें भी ये सब सारी चीज़ें बताई गई रहती हैं कि किस तारीख को, किस डेट को, किस दिन को जो है कितने बजे से ये सारे प्रोसेस स्टार्ट होंगे। जैसे कि ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरने का, उसके बाद लॉटरी का, सारा कुछ उसमें मेंशन किया गया रहता है। तो चलिए मैं आपको एक बार इस वेबसाइट पर भी लेके चलता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि क्या ऐसी कोई नोटिस आई है अभी 2022-23 सत्र में एडमिशन के लिए, तब आपको ज़्यादा चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि कब तक फॉर्म जो है वो आ सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जब आप एकेडमिक्स में जाएंगे, एडमिशन गाइडलाइन में जाएंगे, तो यहाँ पर आप देखते हैं कि कुछ नोटिसेस आई हुई रहती हैं। दोस्तों ये जो इन्फॉर्मेशन यहाँ पर शो हो रही है ये 28 फरवरी 2022 ये शो हो रही है। तो हम एक अंदाज़ा लगा सकते हैं क्योंकि पिछले बार भी पिछली बार तो कोविड वगैरह था तो उसकी वजह से जो फॉर्म है वो लेट निकले थे। और दोस्तों जो केंद्रीय विद्यालय में एजुकेशन का सेशन होता है, यानी पढ़ाई का जो सेशन होता है, वो स्टार्ट हो जाता है अप्रैल से। तो हम एक अंदाज़ा लगा सकते हैं, हम ये मान सकते हैं कि जो एडमिशन है वो 28 फरवरी से हो सकता है कि स्टार्ट हो जाए। ठीक है दोस्तों, हालांकि ये 25 से लेकर 28 तक का एक अनुमान है मेरा, और कई केंद्रीय विद्यालयों में बात करने पे भी ये एक अनुमान मैं आपको बता रहा हूँ कि 28 फरवरी से लेके सॉरी 25 फरवरी से लेकर 28 फरवरी के बीच में जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है class 1 के लिए वो निकल सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर अभी देख सकते हैं कि केंद्रीय विद्यालय संगठन की जो official website है, यहाँ पर अभी ऐसा 22-23 के लिए कोई भी शेड्यूल वगैरह या फिर कोई नोटिस वगैरह नहीं आई है। हालांकि इसके बारे में जैसे ही कोई official नोटिस आती है तो आपको हम बताएंगे ज़रूर। और दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ और लिख के आ रहा है, this is a testing portal. ये जो पोर्टल है, ये जो वेबसाइट है, वेबसाइट को पोर्टल बोलते हैं। तो ये जो पोर्टल है ये अभी टेस्टिंग पर्पज़ में है। यहाँ पर जो इन्फॉर्मेशन शो हो रही है वो अभी हो सकता है कि सही ना हो, लेकिन दोस्तों ये आप मान के चलिए कि 28 फरवरी 2022, क्योंकि official website पर शो हो रही है तो हो सकता है कि उन्होंने यही डेट जो है टेस्ट करने के पर्पज़ से डाला हो, तो हो सकता है कि यही डेट हो। तो इसके लिए दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, जब भी फॉर्म आएगा हम उसकी जानकारी आपको देंगे, पहले से बता देंगे कि फॉर्म आने वाला है। इसके लिए आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए। लेकिन जैसे कि 28 फरवरी 2022 ये डेट यहाँ पर शो हो रही है, तो आप इसको एक अनुमान मान सकते हैं, अपने हिसाब से मान लीजिए। तो इसको ध्यान में रखते हुए आप जो सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह हैं आपके, उसको प्रिपेयर कर लीजिए, ताकि एडमिशन के टाइम पर जब आप फॉर्म वगैरह भरें तो उस टाइम पर ऐसा ना हो कि आपके पास ये डॉक्यूमेंट नहीं है, वो डॉक्यूमेंट नहीं है, ताकि आपको इधर उधर दौड़ना ना पड़े। तो दोस्तों अभी भी टाइम है, आज जो है 23 फरवरी है, तो 23 5 28 यानी आपके पास 5 दिन का टाइम है। तो अगर इस डेट को फॉर्म निकलता है तो हम आपको ज़रूर जानकारी देंगे। दोस्तों इससे संबंधित जो नोटिस है वो भी यहाँ पर आ जाएगी, वो एक official notice होगी, उस नोटिस पर आप बिल्कुल विश्वास कर सकते हैं कि कब तक फॉर्म वगैरह निकलेगा। अभी मैं आपको एक अनुमान के तौर पर बता दे रहा हूँ कि 25 फरवरी से लेकर 28 फरवरी के बीच में ये जो फॉर्म है वो निकल सकते हैं।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। दोस्तों आपका काम है, देखिए फॉर्म जब निकलना होगा तब तो निकलेगा ही वो, ठीक है। ऐसा तो है नहीं कि इस सेशन के लिए फॉर्म ही नहीं निकलेगा, भाई फॉर्म निकलना होगा जब वो निकलेगा, ठीक है। आप अपनी तैयारी बना कर रखें, आप अपने सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह जो हैं वो तैयार करके रखें, ये आपकी जिम्मेदारी है। डॉक्यूमेंट्स आपके कंप्लीट रहेंगे, आप फॉर्म भर देंगे। जब भी फॉर्म भरने के लिए काफ़ी टाइम मिलता है आपको, लगभग एक महीने का टाइम मिलता है फॉर्म भरने के लिए, तो ऐसा कुछ नहीं है कि जिस दिन निकले उसी दिन भरेंगे तो आपके बच्चे को जल्दी एडमिशन मिल जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होता, ऐसी कोई प्रायोरिटी नहीं होती। हाँ, ये होता है कि लास्ट डेट पर अगर आप फॉर्म भर रहे हैं तो थोड़ा सा वेबसाइट जो है वो बिजी चलती है, तो इस केस में आपको फॉर्म भरने में दिक्कत हो सकती है। हालांकि जिस डेट को फॉर्म निकलता है और जो लास्ट डेट रहती है उसके बीच में काफ़ी टाइम रहता है, एक महीने का समय रहता है, आप उसके बीच में आराम से किसी भी टाइम में फॉर्म भर सकते हैं। आराम से सोच समझ के डेमो वगैरह देख के फॉर्म भरिए ताकि गलती के चांसेस बहुत ही कम रहें। दोस्तों गलत हो जाने से फिर आपके बच्चे के एडमिशन में प्रॉब्लम होती है, इसलिए हड़बड़ी में फॉर्म न भरें। ऐसा नहीं है कि भाई अट्ठाईस को निकला और अट्ठाईस को ही आप जो है भर देंगे तो आपके बच्चे को पहले एडमिशन मिलेगा, ऐसा कुछ नहीं होता है दोस्तों। सारे फॉर्म जो है एक ही साथ जो है वो शॉर्ट लिस्ट होते हैं, उस हिसाब से जब लॉटरी की प्रक्रिया होती है, लॉटरी के माध्यम से आपके बच्चे का एडमिशन होता है, तो बिल्कुल भी घबराएं नहीं। जब भी फॉर्म निकलेगा आपको सूचना दी जाएगी, पहले से सूचना दी जाएगी, जिसके लिए आप पहले से अपने डॉक्यूमेंट वगैरह तैयार रखें। आपकी अभी सिर्फ और सिर्फ एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है, अगर आप अपने बच्चे का सही में इंटरेस्टेड हैं केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन कराने में, तो दोस्तों केंद्रीय विद्यालय में जो class 1 में एडमिशन होते हैं और भी क्लासेस में जो एडमिशन होते हैं, नाइन्थ क्लास को छोड़ के बाकी सारे क्लासेस में कोई एंट्रेंस एग्जाम तो होता नहीं है। ये प्योरली बेस्ड होता है कि आपके पास क्या डॉक्यूमेंट है, आपकी सर्विस प्रायोरिटी कैटेगरी वगैरह क्या है, उससे संबंधित आपके पास डॉक्यूमेंट होने चाहिए। तो जो भी आपकी, जो भी आपके साथ क्राइटेरिया है, या आप सरकारी नौकरी में हैं, सरकारी नौकरी में नहीं हैं, जो भी आपके पास डॉक्यूमेंट है, आप S C S T reserve category से बिलोंग करते हैं तो उससे संबंधित प्रमाण पत्र होने चाहिए, बच्चे का, बच्चे का जो है वो जन्म प्रमाण पत्र वगैरह होना चाहिए। तो अगर ये सब चीज़ें नहीं हैं तो इसको आप अभी से ही बनवा के रखें। और अगर अट्ठाईस तारीख को फॉर्म आ जाता है तो दोस्तों उससे पहले ही हम आपको वीडियो के माध्यम से ज़रूर सूचना देंगे ताकि आप बिल्कुल भी परेशान ना हों। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। और आप चाहें तो खुद से जो है ये केंद्रीय विद्यालय संगठन की जो official website है यहाँ पर भी जाकर एडमिशन गाइडलाइन वाले कॉलम में यहाँ पर चेक कर सकते हैं। यहाँ पर बाईस तेईस की नोटिस आ जाएगी जहाँ पर आपको एडमिशन से संबंधित जानकारियाँ दी गई रहेंगी। हालांकि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब किया है, बेल आइकन दबा रखा है, तो आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपको बिल्कुल भी इन सब चीज़ों की टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आपके बच्चे की एडमिशन की टेंशन हम लेंगे दोस्तों, आप बिल्कुल भी ना घबराएं। आपको बस फटाफट वीडियोस मिलती रहेंगी ताकि जो है आपको सारी चीज़ें टाइम टू टाइम पता चलती रहेंगी। और इसके लिए आप बिल्कुल भी ना घबराएं। पिछले वर्ष हमारे चैनल के माध्यम से बहुत सारे बच्चों का एडमिशन हुआ, जानकर बहुत ही ज़्यादा खुशी हुई। पेरेंट्स जब कमेंट करके बताते हैं कि फाइनली सर हमारे बच्चे का एडमिशन हो गया, बहुत ही ज़्यादा खुशी होती है। तो पिछली बार भी हमारे प्रयास से और आप लोग के भी प्रयास से, पेरेंट्स के भी प्रयास से बहुत सारे बच्चों का एडमिशन हुआ। और Three Little Tutor परिवार बहुत ही ज़्यादा इसमें अपने आप पे गर्व महसूस करता है कि उसके चैनल के माध्यम से बच्चे का एडमिशन हो जाता है। तो दोस्तों चलिए, ये जानकारी थी जो आपके साथ शेयर करनी थी। उम्मीद करते हैं कि ये जानकारी आपके लिए ज़रूर यूज़फुल साबित होगी।
दोस्तों, हमसे जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हमारा आपसे वादा है कि आपको एडमिशन से रिलेटेड, केंद्रीय विद्यालय एडमिशन से रिलेटेड सभी जानकारियां टाइम टू टाइम मिलती रहेंगी, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है और बेल आइकन दबाया है तो। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किए हैं, तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब वाले बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन घंटी वाला निशान ज़रूर दबाइएगा, क्योंकि ये दोस्तों एक इन्फॉर्मेशनल वीडियो है, ये टाइम से मिलना आपको बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपको टाइम से वीडियो मिल जाएगी तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो दोस्तों, इसके लिए बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा ताकि सारी वीडियोस आपको टाइम टू टाइम मिले। दोस्तों, हमारे साथ बनने के लिए एक बार फिर से आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ जो आपके बच्चे के एडमिशन के लिए ज़रूर ही यूज़फुल साबित होगी। तो दोस्तों, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।